असलाम आलेकुम फ्रेंड्स वेलकम टो बैक मैं चैनल सालिहा डिजाइनर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत यूनीक और ट्रेंडी डिजाइन के साथ फ्राग के कटिंग और स्टिचिंग सिखाऊंगी आई होप कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी ये डिजाइन मैं 8 साल की बच्चे के लिए बना रही हूँ आप इसको फॉलो करते हुए किसी बेज के लिए बना सकते हैं आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल ऐकोन पर किलिक करें तक हर नया आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहें वीवर्ज ये हम लॉन फैबरिक में फ्रॉग तियार करेंगे ये इमरैडरी वाला फैबरिक हमने पोना गज लिया है ये काफी चोड़े अर्ज में है इसका हाफ इसा पलेन है पलेन से हम बैक तियार करेंगे और इमरैडरी से हमने फ्रंट पर डिजाइनिंग करनी है और हमने ये दोगस फैबरिक लिया है जिसे हम फ्रेंट कपर्ट बाजू और फ्रिल्ज लगाएंगे कटिंग से पहले मैं आपको साइज बता देती हूँ फ्रॉब की लेंध हम 31 इच रखेंगे 13 हमने 12 इच पर त्यार करना है चेस्ट हम 14.5 इच पर त्यार करेंगे फिटिंग हमने 13.5 इच पर त्यार करनी है बाजो हम 14 इच पर त्यार करेंगे घेर हमने 27 इच पर त्यार करना है कटिंग से पहले हमने पलेन कपड़े पर पलेट्स लगानी है तो इसके लिए हम निशान लगा लेते हैं वीवर्ज हमने कपड़े को फॉल्ड करते हुए आईरन की मदब से सेंटर का निशान लगा लिया है। अब हम यहां से कटिंग करते हुए कपड़े को सिद्धा कर लेंगे अब हम इसको खॉलेंगे और सेंटर में प्लेट्स के लिए निशान लगाएंगे। इंची टेप को यहां रखते हुए 10 इंच पर हमने निशान लगाना है यहां कौने में रखते हुए हम निशान लगाएंगे यह एक इंच की दोरी पर हम दूसरी पलेट के लिए निशान लगाएंगे और यहां से भी हिर्से इंची टेप को इदा रखते हुए एक इंच पर हम निशान लगाएंगे और ऐसे ही हम यहां भी लगाएंगे और इस कपड़े को इस तरह फॉल्ड करेंगे और इस तरी की मदद से दूसरी साइड पर भी हम निशान लगा लेंगे अब इन निशानों को हम डार्क कर लेंगे अब हम ने इंची टेप को सेंटर में रखते हुएं फिप्टीन इंच पर निशान लगाना है और एक इंच की दूरी पर एक और निशान लगाना है इसके बाद हम यहां से कट कर लेंगे अब हम यहां पर प्लेट्स लगाएंगे कपड़े को इस तरह पकड़ते हुए यह देखे निशान को बिल्कुल किनारे पर रखते हुए हम प्लेट्स लगाएंगे हाफ इंच की हमने यह प्लेट्स लगानी है अब ऐसे ही हम दूसरी प्लेट्स लगाएंगे ऐसे ही अब हम तीसरी प्लेट्स लगाएंगे ऐसे ही हम दूसरी साइट पर भी प्लेट्स लगा लेंगे यह हमने दोनों तरफ से प्लेट्स लगा ली है 31 इंच पर हमने फ्रॉक त्यार करनी है नीचे हमने एक इंच की फरिल लगानी है तो सलाई और कटिंग का मार्जन रखते हुए हम 31.5 इंच पर इस हिसे को अलग कर लेंगे यहां से कटिंग करते हुए हमने इस कपड़े को बराबर कर लेना है इसके बाद हम पलेन हिसे को अलग कर लेंगे यह 9 इंच की लंबाई पर हम कपड़े को यहां से कट कर लेंगे और इस कपड़े की चुड़ाई हमने 17 इंच रखनी है यह फ्रन्ट और बैक को इस तरह रखते हुए यह देखें आदे इंच के गैप से हमने बैक को रखा है और अब यहां से हम साइज करेंगे तीरे के लिए बारा इंच हमने तीरा तीरा रखना है यह कपड़ा हमारा फॉल्डिंग में है सिलाई का मारजन रखते हुए हम साड़े चेंच पर निशान लगाएंगे आर्म हॉल के लिए भी हम साड़े चेंच पर निशान लगाएंगे यहां सिलाई का मारजन छोड़ते हुए इंची टेप को इस तरह रखेंगे और कमर के लिए हम यहां निशान लगाएंगे 5 इंच पर यह कपड़ा हमारा फॉल्डिंग में है फिटिंग हमने 13.5 इंच रखनी है तो मैं पॉने 7 इंच पर निशान लगाऊंगी यहां पर हम हलकी सी गुलाई दे देंगे चेस्ट हमने 14 इंच पर तयार करनी है 1.5 इंच का मार्जन रखते हुए हम कटिंग कर लेंगे घेर हमने 27 इंच तयार रखना है तो यह कपड़ा हमारा फॉल्डिंग में है सिलाई का मार्जन रखते हुए 14 इंच पर मैं निशान लगाऊंगी अब हम इस तरह निशान लगा लेंगे यह बैग पर हमारा कपड़ा हलका सा कम हो रहा है इस तरह यह कपड़ा रखेंगे और यहां से जोड लगा लेंगे यह धाई इंच पर इंची टेप को यहां रखते हुए हम यह निशान लगाएंगे गुलाई करनी है यहां यहां पर हमने पौने इंच की तरची कटिंग करनी है चैस्ट हमने साड़े चौदा इंच रखनी है तो इस तरह सवासाथ इंच पर हम यह कट का निशान लगा लेंगे इसके बाद अब हम यह फ्रेंट के पार्ट पर यह इंबराइडरी वाला फैबरिक रखेंगे और आर्म होल की कटिंग कर लेंगे और इंची टेप को यहां रखते हुए हम चार इंच पर निशान लगाएंगे और ऐसे ही हम हलकी हलकी गुलाई देंगे फ्रेंट के आर्म होल का निशान लगाते हुए हम यहां से कटिंग कर लेंगे अब हम बाजो की कटिंग करेंगे बाजो हमने 14 इंच त्यार रखनी है और 5 इच का हमने पैच लगाना है सिलाई और कटिंग का मार्जन रखते हुए हम 10 इंच पर निशान लगाते हुए इसको अलग कर लेंगे यह कपड़े की किनारे वाली साइड है यह देखें यह आड़े रुख वाला हमारा कपड़ा बचा है इससे हम गले की फ्रील लगाएंगे जिससे गुलाई अच्छी तरह बैट जाती है इंची टेप को तीन इंच पर रखते हुए हम इस तरह निशान लगाएंगे और कट कर लेंगे यहां से हम सवा छे इंच पर निशान लगाएंगे और कट कर लेंगे अब हम फ्रेंट के पार्ट पर एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे यह देखें यह दो लेयर लेनी हैं यह फ्राग के बाडर पर लगाने के लिए और बाजों पर लगाने के लिए यह 6 इंच चुडाई पर हमने यह 4 लेयर कपड़े को बिचा लिया है अब हम इसके कटिंग कर लेंगे यह गले पर फरिल लगाने के लिए यह पौने तीन इच की चोड़ी हमने सट्रिप के कटिंग की है और यह फॉल्डिंग में है इसकी लंबाई हमने साड़े सोला इंच रखी है यह देखें ऐसे ही हम ओपन स्टाइल में जो फ्रिल लगाएंगे इतनी ही चोड़ी सट्रिप की हम कटिंग कर लेंगे इस कपड़े को फॉल्ड करते हुए हमने इसकी लेंथ बढ़ानी है तो यह जो लगाकर हम ओपन स्टाइल में फ्रिल लगाएंगे यह कपड़ा हमारा फॉल्डिंग में है इंची रैप को इस तरह रखते हुए हम तीन इच पर निशान लगाएंगे और इसके गहराई के लिए हम साड़े तीन इच पर निशान लगाएंगे यह साइड के कटिंग में से जो कपड़ा बच्चा है उससे हम घेर की फरिल बना लेंगे कटिंग हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब हम स्टीचिंग करेंगे यह देखें फ्रेंड्स यह फरिल को फॉल्ड करते हुए हमने यहां सिलाई लगा ली है अब हम यह लेफ्ट साइड पर लगाएंगे इसको यहां रखेंगे और फरिल बनाएंगे यहां बारेक बारेक चुनट देते हुए फरिल बनाएंगे ये छे इंच की दूरी पर आकर हम इसको खतम कर देंगे अब हम इसको इस तरह पल्टेंगे एमराइडरी वाले पार्ट को इस तरह रखते हुए हम यहां से सिलाई लगा लेंगे ये देखें इसको फॉल्ड कर लिया है अब हम इसके दूसरे हिस्से को इस तरह पल्टेंगे और यहां सिलाई लगा लेंगे ये आधा इंच का मार्जन छोड़ते हुए हमने सिलाई को रोक लिया है अब इसको इस तरह पल्टेंगे और सिलाई लगा लेंगे यहां से फॉल्ड करते हुए अब हम यहां यह देखें इन दोनों पार्ट को आपस में मिलाते हुए और इन पलेट्स को आपस में मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे यह देखें यह गैप छोड़ते हुए हमने यहां सिलाई खतम कर दी है यहां से एक्स्ट्रा पट्टी की कटिंग कर लेंगे अब हम फ्रांट और बैक के शॉल्डर को आपस में जोइंट करेंगे अब इंची टेप को इस तरह रखते हुए 1.5 इंच की लंबाई पर निशान लगाएंगे और बैक के गले की कटिंग कर लेंगे यह गले पर फरिल लगाने के लिए हम इस सट्रिप की गुलाई करेंगे इस तरह की मदद से इस तरह यह देखें गले को इस तरह फॉल्ड करते हुए सेंटर में कट का निशान लगा लेंगे और ऐसे ही फरिल पर भी सेंटर करते हुए निशान लगा लेंगे यह देखें और यहां फरिल लगाएंगे अब यहां सेंटर को अपस में मिला लिया है और इस पटी को भी फॉल्ड करते हुए यहां पर सिलाई हतम कर देंगे यह गले पर लगाने के लिए हम उरेव में पटी की कटिंग कर लेंगे यह एक इंच की चुड़ाई पर हम फिर से कटिंग करेंगे और इसको इस तरह आपस में मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे यह देखें इस पटी को इस तरह फॉल्ड करते हुए हम यहां रखेंगे जहां यह पहली सिलाई लगी है वहाँ एक और सिलाई लगाएंगे और इस पटी को फिक्स करेंगे यहां से एक्स्टर कपड़े की कटिंग कर लेंगे और इस तरह फॉल्ड करते हुए अब हम इस पटी को इस तरह मोड़ेंगे और यहां सिलाई लगा लेंगे अब हम यहां डबल सिलाई लगाएंगे अब हमने चेस्ट का निशान लगाना है देखे इंची टेप को सेंटर में रखते हुए साड़े चौदा इंच पर हमने चेस्ट का निशान लगाना है और फिटिंग के लिए साड़े तेरा इंच पर निशान लगाना है इंची टेप को इस तरह सेंटर में रखते हुए ये इस तरह निशान लगा लेंगे ऐसे ही दूसरी साइड पर भी निशान लगाएंगे ये फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद अब हम घेर पर फ्रिल लगाएंगे ये देखें यहां रखते हुए हम कंप्लेटली फ्रिल लगा लेंगे ये देखें फ्रांट के चाक को हम इस तरह मोडेंगे ये डबल फॉल्ड लगाते हुए यहां पर फ्रिल लगा लेंगे और ऐसे ही चाग की दूसरी साइड पर भी इसको डबल फॉल्ड लगाएंगे और यहां से फरिल स्टार्ट करेंगे यह देखें इस कपड़े को अंदर की तरफ दबाते हुए और इस फरिल को इस तरह फॉल्ड करते हुए इस बार्डर को हम फॉल्ड करेंगे और यहां से सिलाई लगाएंगे यह देखें फ्रेंड्स यह फ्रांट और बैक के डिजाइनिंग कंप्लीट करते हुए यह हमने बाजो पर भी फ्रिल लगा ली है यह देखें अब हम बाजो स्टीच करेंगे यह देखें बाजो की फ्रेंड्स साइड से एक्स्टा कटिंग होती है इसका ध्यान रखते हुए और यह फ्रांट के भी फ्रेंड्स साइड लेनी है और इसको इस तरह करते हुए यह साइड करना है यह देखें और यहां पर सिलाई खतम करनी है अब हम शॉल्डर का सेंटर लेंगे और यह बाजो के सेंटर को आपस में टच करते हुए रॉन्ड में सिलाई लगाएंगे ये देखें फ्रेंड्स ही हमारा फ्राग कम्प्लीट हो चुका है जो बहुत ही खूसुरत लग रहे है ये देखें और इसकी बैक पर भी फरील लगाई है ये देखिए बहुत ही खुसरत लग रहा है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट्स करके जरूर बताएं आपके अच्छे कमेंट्स का हमें इंतजार होता है फ्रेंट्स को शियर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलें नई वीडियो तक के लिए अल्ला हाफीज